हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बाक टो मैं चानल कुकन बेक्वित कवेता आज हम बनाएंगी क्रेमी जीवसी चिकन रेसिपी नो ओनियन नो गालिक नो रोस्टिंग उफ मसाला इजी तू मेक सिंपल और टेस्टी टू चलिए शुरू करते हैं आज का रेसिपी यहां मैंनी लिया है 3 तेबल स्पून गी दो इलाइची एक तेच पत्ता चार क्लोस और एक इंच सिनेमम और एक तीस्पून जीरा लेस्स सॉट फूर फीव सेकंड उसके बद हम डालेंगे ग्रेटेड वान इंच जींजर सॉट फूर फीव सेकंड यहां मैंने लिया है 500 ग्रायम चिकन करी कट विद बोन यू कन उसे पांच मिनिट तक अज्यसे मिट्स होने के बाद हाई फ्लेम में चिकन को कोख होने दीजिए स्वाद के अन्शार नमक चिकन टेंडर होने तक हम कवर करके कुप करेंगे और नॉट टू आड़ दो वाटर अट आट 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 कि वाटर अपसोग हुआ है कि लो हीट में अब हम डालेंगे देट कप दूद्ध मिक्स करेंगे और पांच मिनिट तक लो हीट में इसको कुक होने दीजिए पांच मिनिट के बाद आदा टे स्पून दन्या पाउडर डालके अच्छे से मिक्स करेंगे और पांच मिनिट चिकन टेंडर होने तक कुप करेंगे यहां हम डालेंगे त्री टेबल स्पून आलमन पेट्स बादम पेस्ट पेस्ट मैंने तो घर पे बना लिया है आपको चाहिए तो मार्केट पे भी मिल सकता है आलमन पेस्ट और मिल्क अच्छे से मिक्स करके लो हीट में इसको कुक करने दीजिए चिकन थरोली कुक होने के बाद हम डालेंगे काले मिर्ची पाउडर वांटी स्पून और रोस्टेट कसूरी मेती अल्सो यहां मैंने चेक किया था नमक तोड़ा कम था इसके लिए मैंने नमक डाला है अनलो फ्लेम ओनली गिवा नाइस मिक्स और क्रेमी चिकनेस्क रेडी तु सर्फ यहां आप देख सकते हैं मिक्स्चर और बादाम पेस्ट और दूद का टेक्स्चर जूसी और क्रीमी है और यूनिक रेसिपी है एनिवन कैन प्राइट इस इजी और सिंपल रेसिपी ट्राइक करिए और मुझे बता दीजिए कमें सेक्शन में और स्बस्क्रीम् प्राइए जबर मुदिंगें क्षस्क बडर कर मैंने हुल निक यह हृँंड रेसिपी is दिए डापको यंटीपियो ठाई उस्तोर डेसिपी सब्सक प्राइए आपको यह एकरिसंझाक with your friends relatives and do subscribe my channel thank you for watching see you soon with the new recipe cook and bake with kavita